हेलो और वेलकम तो न्यू वीडियो फिचर शिजिन दगी तो आज किस वीडियो में हमनों देखेंगे बेश्ट मदरबोर्ड फॉर राइजन 53600X अंडर 7000 ये बजट रेंज है इस बजट रेंज में जो सबसे बेश्ट मदरबोर्ड आपको मिलता है वो उसके बारे में मैं 7000 यानि की बजट रेंजी से समझ सकते हैं प्रोसेसर के कॉर्डिंग तो सबसे पहले हमों राइजन 53600X के स्पेसिफिकेशन को जान लेते हैं उसके बाद इसके मदरबोर्ड के ऊपर चलेंगे तो इसमें आपको CPU को 6 मिल जाते हैं Threads 12 मिल जाते हैं Base Clock 3.8 GHz की मिल जाती ह इसमें कुछ catch मिल जाते हैं जो कि यहां पर mention है आप देख सकते हैं इसको 7 nanometer की technology पर बनाया गया जो कि बहुत ही अच्छी बात है यह overclock है यानि की unlocked है इसकी package यानि की socket की बारे में कहा जाए तो AM4 है इसी के recording हम लोग कोई भी motherboard चूस करते हैं तो अगर आप कोई भी motherboard चूस process मिल जाता है अगर आप इसे overclock करते हैं तो आप stock cooler इसमें यूज नहीं कर सकते हैं यानि की dubbe के साथ आया हुआ cooler नहीं यूज कर सकते हैं तो रही बात यहां पर सबसे important point की जिससे हमें बहुत सारे problem phase करने को मिलते हैं जैसे blue screen या black screen या फिर हमारा system open ही नहीं होता है तो व memory type भी इसमें बहुत ही matter करता है तो इसमें आपको DDR4 memory type मिल जाता है और सबसे important बात इसमें आपको graphic card नहीं मिलता आपको display चलाना है तो आपको simply एक कोई भी graphic card लेना होगा ना तो यह display output देगा ही है इसमें मैक्स CPU support आपको राइजन 7 तक मिल जाता है और चिपसेट इसमें AMD B450 याने की राइजन सपोर्टेट है इसमें मैक्स CPU support आपको राइजन 7 तक मिल जाता है और चिपसेट इसमें AMD B450 चिपसेट मिल जाता है जो कि बहुत ही best चिपसेट रहेगा आप लोगों के लिए यह चिपसेट आपको best रहेगा इस वीडियो के title के recording तो बात रही है अब memory frequency की जिससे हमारा बुर्य स्क्रीन आफट नहीं हो और बहुत सारे problem हमें नहीं हो तो आप जैसा की देख सकते हैं यहां पर आपको max memory support मिल जाता है 3466 MHz जो कि आपके processor के लिए perfect रहेगा क्योंकि अगर आपके processor की frequency इससे कम है तो सही है अगर इससे जाद है तो आपको motherboard चेंज करना होगा लेकिन यह हो ही नहीं सकता है कि यह आप देख रहे हैं इस चैनल पर साही जानकारी आपको सही मिलती है आगे बारते तो आगे हम लोगों को मिलता है यहां पर memory चैनल तो यह dual memory चैनल motherboard है और आपको इसे में 64 GB मिलता है अगर आप देखेंगे इसके slot में तो इस slot में आपको 16 GB की memory लग सकती है तो इस recording से आप समझ सकते हैं आपको कोई भी पैशानी हो समझने में कुछ आप सिंपली कमेंट कर सकते हैं सारे question के answer आपको वहां पर मिलेंगे तो आपको इसमें 4 slot मिल जाते हैं memory के लिए इ से में सब्सक्राइब बता जाता हूं यहां पर आप अपने ग्राफिक कार्ट को इंस्टाल करते हैं या फिकोई भी और एक्सेस को इंस्टाल करना रहता है तो इसे में हम लोग इंस्टाल करते हैं आगे बाते तो हम लोगो मिलता M.2 slot आखिर यह किया है यह हमारा SATA SSD जो हो देख रहे होंगे और इसमें USB 2.2 के 8 port मिल जाते हैं तो यहां पर on board क्या लिखा और back panel मतलब कि आपके motherboard में मिलेगा और on board मतलब की motherboard ही मिलेगा लेकिन इसने connect करके आप अपने cabinet में connect कर आगे बाते तो आपको इसमें DVI-D1 मिल जाता है VGA port 1 मिल जाता है HDMI 1 मिल जाता है यह सा से आप अपने display को connect करेंगे बातर इसकी size की तो यह आपको micro ATX मिल जाता जो कि simply किसी भी ATX box में micro ATX box में आपको आ जाएगा तो आप इस recording भी अपना cabinet चूज कर सकते हैं वैसे मैं एक cabinet के unboxing कर चुका हूँ गर आप लोग नहीं देखें तो वह देख सकते हैं हमें अच्छा power supply चूज करना चाहिए अगर power supply सही रहेगा तो आपका PCB भी सही रहेगा अगर आप लोग चाहते हैं कि मैं आपको अच्छा power supply के बारे में बता हूँ तो आप हमें comment कर सकते हैं कि आपको इस पर वीडियो चाहिए तो मैं definitely इस पर वीडियो बनाँगा best power supply आपके लिए तो यह यहाँ पहरा motherboard अब चलते हैं next motherboard की ओर तो दो से नबर पर हम लोगों को मिलता है गिगाबैट का B450 MDS 3H तो चलिए देखते हैं क्या है इसके स्पेसिफिकेशन में simply हम लोग देख लेते हैं कि सौकेट आपको M4 मिल याता मैक्स इसमें 9 मिलता यह अच्छी बात है आपको और इसकी चिपसेट की बात करें तो AMD का B450 चिपसेट मिल जाता है इसमें DDR memory frequency की बात के जोगी सबसे इंपोरेट बात है तो आपको 3200 MHz की frequency मिल जाती है और क्लोक में इसमें यतने भी मंते बोट की बारे में मैं बता रहा हूं सब में आपको और क्लोक करते हैं तो आपको प्रो पोट में जाता है max memories सब्से花ăm 64 की इसमें PCI 16 सिंए मिल जाता है औपर PCI 1 जाता और PCI 21 को मिल जाते हैं刚 democratic , canoe 3 इसमें आपको 4 slot में 1.2 है, इसमें आपकोowe немного USB port 14 मिल जाते हैं , इसमें 3.12 मिलते हैं P1 चार जो कि g1 और 2.0 आपको 8 मिल जाते हैं , 3.1 है 1 आपको, 1 culturally, while left in old ट- और उससे उपर आप जा सकते हैं इसमें एक और अच्छी बात है अगर आप लोग को थोड़ा इस मदरबोर्ट चाहिए तो आप यह ले सकते हैं क्योंकि इसमें आपको RGB फ्यूजर मिल जाता है अगर आप लोग चाहते हैं कि इसका प्राइस के अतना है तो यह प्राइस सिंप क्योंकि उसे मदरबोर्ट के और चलती है तो थार डामर पर आपको मिलता है और रही बात फ्रिक्वेंसी की तो 3600 मेगा ऑवर क्लॉक मिल जाता है इसमें मेमोरी चैनल डूल है और चार्व स्लोट मिल जाते हैं रैम लगाने के लिए जिसमें मैक्स मेमोरी सपोर्ट 64 मिल जा जाते हैं इसमें PCI4 नहीं दिया गिया है साटा 3 इसमें 6 मिल जाता है और सबसे इंपॉर्ट बात M.2 इसमें भी मिल रहा है लेंड 1 एक मिल जाते हैं और इसमें आपको total USB port के थे हैं वह मैं आपको पता जाते हूं इसमें आपको USB 3.1 port 6 मिल जाते हैं बैक पैनल पे जिसमें जाते हैं और एक और यहीं ते कुछ बेस्ट मदर बोर्ट आपकी इस प्रोसेसर के लिए तो अगर आप चाहते हैं इसके प्राइस देखना तो मैं फिर से याद देखना तो आप जाके देख सकते हैं अगर आप इस पोस्ट को दवाय देखना चाहते हैं तो फीचर इस्टिक जिंदगी सच करके गूगल पर आप इस पोस्ट को देख सकते हैं और रहे बात इस टोटल ओवर और कंपरेजन की तो इसमें से सारे मदरबोर्ड बेश्ट ही बेश्ट है तो आप किसी भी मदरबोर्ड को इसमें से चूज कर सकते हैं सारे मदरबोर्ड आपको बेश्ट ही मिलते हैं इसमें तो यह तास्कें विजया विए थैंक यू थैंक यू वाचिं एंक रोचे